हेलो अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब बहुत अच्छे से होंगे। इंडिया या फिर अदर और कंट्रियों से जो बांग्लादेश, पाकिस्तान या फिर और दूसरी कंट्री हैं जो सऊदी अरब ने पहले बंद की हुई थी लेकिन अभी ओपन की हुई है, जिनकी सेकंड डोज कंप्लीट लग चुकी है या फिर वाया किसी कंट्री होके आ सकते हैं। किसी कंट्री होके आने में आपके पास में काफ़ी सारे ऑप्शन है। दुबई भी अभी अवेलेबल है, बहरीन है, मालदीव है, अर्मेनिया है, कतर है, ओमान है, काफ़ी सारे ऑप्शन आपके पास में अवेलेबल है। लेकिन जो बहरीन है वो काफ़ी आपको कम कॉस्ट में पड़ जाता है, उसका पैकेज आपको काफ़ी कम रेट में मिल जाता है और बहरीन काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। बॉर्डर से बहरीन और सऊदी अरब दोनों आपस में सटे हुए हैं, तो बहरीन एक अच्छा ऑप्शन आ जाता है जब आप बात करते हैं कि हम किस कंट्री से सऊदी अरब में एंट्री ले, वाया होके यानी कि ट्रांसिट होके। तो इस वीडियो में मैं आपको बहरीन का वीजा किस तरीके से आप अप्लाई करेंगे उसका पूरा प्रोसेस बताऊंगा, क्योंकि अगर आप बहरीन में एंटर होना चाहते हैं और बहरीन में चौदह दिन स्टे करके आप फिर सऊदी अरब में जाना चाहते हैं या फिर आप बहरीन में घूमने के लिए जाना चाहते हैं तो आपको जरूरत पड़ती है बहरीन के ई वीजे की। ठीक है, ई वीजा आपको स्टैंपिंग कराने की जरूरत नहीं है पासपोर्ट पे, जस्ट आप उसको अप्लाई करेंगे और अप्लाई करने के कुछ दिन के बाद में आपको वीजा मिल जाता है। उसका रेट क्या है, कितना खर्चा आएगा, किस तरीके से आप अप्लाई करेंगे, पूरा प्रोसेस इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीटली बताने वाला हूं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर जरूर कर देना। चलिए स्टार्ट करते हैं। बहरीन का e-visa अप्लाई करने के लिए आपके पास में दो चीजें होनी चाहिए। पहली चीज आपका पासपोर्ट और दूसरी चीज आप पेमेंट किस तरीके से करेंगे उसके लिए ऑनलाइन बैंकिंग या फिर क्रेडिट या डेबिट कार्ड। ठीक है, तो चलिए अभी मैं चलता हूं अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर और वहीं से आपको बताऊंगा कि किस तरीके से हम बहरीन का जो वीजा है वो अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए मैं यहाँ से अपना कंप्यूटर ओपन कर रहा हूँ और यहाँ पे कंप्यूटर मैंने ओपन कर लिया है। यहाँ पे हम लिखेंगे गूगल में Bahrain e visa, B A H Bahrain visa process, यहाँ पर ऊपर ही आ गया है, तो इसी को हम जस्ट सेलेक्ट कर लेते हैं। ठीक है, यहाँ पर आपको दूसरे नंबर पर ही एक लिंक मिल जाएगा। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है what is the visit visa for Bahrain electronic visa service, तो इस पर आप जस्ट क्लिक कर देंगे, सबसे पहली वेबसाइट वहां पर आ जाएगी। बहरीन के जो वीजे हैं वो काफी टाइप के वीजे हैं, उसमें हमको सिर्फ e-visa चाहिए जो एक महीने के लिए यानी कि वन मंथ के लिए होता है, तो वही हमको चाहिए। तो आप नीचे स्क्रॉल डाउन करके नीचे आते रहिए और यहाँ पर आपको दिख जाएगा अप्लाई फॉर e-visa. ठीक है, इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने वेबसाइट ओपन हो जाएगी और वेबसाइट यहाँ पर आप देख सकते हैं। ठीक है, इस तरीके से आपके सामने इंटरफेस आ जाएगा इस वेबसाइट का। तो यहाँ से आपको जो सेलेक्ट करना है वो मैं अब आपको बता देता हूँ। यहाँ पर पूछ रहा है कि आपके पास में जीसीसी सिटीजन आईडी है तो अगर आप सऊदी में काम करते हैं या फिर जो जीसीसी कंट्रियां होती है अगर आप उनमें काम करते हैं तो आप यहाँ पर यस करेंगे। लेकिन अगर आप अपनी फैमिली को लेके आ रहे हैं और आपकी फैमिली इंडिया से डायरेक्ट बहरीन में आएगी तो आप यहाँ पर नो करके और उनका वीज़ा किस कैटेगरी में आप निकाल सकते हैं वो यहाँ पर आप चेक करेंगे, ठीक है। तो हमारे पास में अगर आप खुद जा रहे हो इंडिया, सऊदी अरब से इंडिया और अपनी फैमिली को लेके आ रहे हो तो आप यहाँ पर अपने लिए सेलेक्ट करेंगे कि आपके पास में जीसीसी सिटीजन का जो कार्ड है यानी कि आपका अकामा है वो है, लेकिन अपनी फैमिली के लिए आप सेलेक्ट करेंगे कि आपके पास में जीसीसी का जो सिटीजन कार्ड है वो नहीं है, ठीक है। तो इस चीज़ को आप ध्यान रखना, फैमिली के लिए नहीं करना है और अपने लिए हाँ करना है। तो यहाँ पर मैं इसको अभी नो रखूंगा और यहाँ से मैं इसको एक चीज़ आपको और बता दूं, अगर आप किसी और दोस्त के लिए किसी के भी लिए वीज़ा अप्लाई कर रहे हैं तो उस अगर वो फर्स्ट टाइम सऊदी अरब में आ रहा है तो उसके लिए आप यहाँ पर नो रखेंगे, ठीक है। अगर आप इस वीज़े को निकालने में कुछ भी आपको कंफ्यूजन हो रहा है, कोई परेशानी हो रही है तो आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, मैं आपके लिए ये वीज़ा निकाल दूंगा, ठीक है। तो यहाँ से हम यहाँ से सेलेक्ट करेंगे टूरिज्म। हमारा जो आने का पर्पज़ है वो क्या है, तो हमारा पर्पज़ है टूरिज्म, क्योंकि हम टूरिज्म के लिए आ रहे हैं। यहाँ पर ट्रांसिट वाला ऑप्शन नहीं है तो हम टूरिज्म करेंगे। यहाँ से पूछ रहा है आपकी आ, आ, जो किस कैटेगरी में आप आ, आ रहे हैं, तो ट्रांसिट का ऑप्शन हमको इस दूसरे वाली कैटेगरी में मिल जाता है, ठीक है। यहाँ पर देखिए स्टडी के लिए, मेडिकल के लिए या फिर किसी और चीज़ के लिए, तो हम यहाँ पर सेलेक्ट कर देंगे ट्रांसिट, क्योंकि हमें ट्रांसिट हो गए दूसरी कंट्री में जाना है। उसके बाद में नेशनलिटी, नेशनलिटी यहाँ से मैं इंडिया सेलेक्ट कर लेता हूँ। ओके, इंडिया हो गया। अब यहाँ पर ये जो कैप्चर कोड है इसको हम यहाँ से फिल कर देंगे, ठीक है, फाइव डब्ल्यू। ओके, नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद में जितने भी वीजे कैटेगरी अवेलेबल हैं बहरीन के पास में वो सारे कैटेगरी यहाँ पर आपके सामने ओपन हो जाएंगे। यहाँ पर देखिए artist visa, student visa, foreigner visa और यहाँ पर और सारी बहुत सारी कैटेगरी है, लेकिन हमें जो वीजा चाहिए वो है e visit visa multiple one month, ठीक है। और यहाँ पर आपको एक चीज और भी बता दूं मैं, यहाँ पे देखिए अप्लाई फॉर NPRA, यानी कि ये NPR से अप्लाई होगा और ये जो नीचे है ये वाया एमबीसी अप्लाई होंगे, ठीक है। ये जो वीजे हैं ये वाया एमबीसी अप्लाई आप कर सकते हैं, लेकिन हमको करना है इंटरनेट से अप्लाई, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए विजिट e-visa मल्टीपल और टर्म एंड कंडीशन आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं, और ये यहाँ पे लिखा हुआ है इंटरनेट और यहाँ पे लिखा हुआ है अप्लाई। देखिए यहाँ से मैं आपको थोड़ा सा दिखा देता हूँ, ये वाला e-visa और मल्टीपल और यहाँ पर वन मंथ के लिए और ये है इंटरनेट, ठीक है। तो आप जस्ट इसके ऊपर क्लिक करेंगे अप्लाई के लिए, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ से इसको अप्लाई के लिए जस्ट क्लिक कर देता हूँ।
अप्लाई के लिए मैंने क्लिक किया, यहाँ पर टर्म एंड कंडीशन है, इसको आई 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 एक्सेप्ट करेंगे। एक्सेप्ट करने के बाद में जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो हमारे सामने ओपन हो गया है। यहाँ पर अब हम अपने इस पासपोर्ट का इस्तेमाल करेंगे। जो हमारे पासपोर्ट में इंफॉर्मेशन है वो सारी इंफॉर्मेशन हम यहाँ पर फिल आउट करेंगे ताकि आ, कोई भी जो इंफॉर्मेशन हम डाल रहे हैं वो मिस्टेक ना हो। पासपोर्ट आप अपने पास में रख के तब अप्लाई कीजिएगा, ठीक है। ये इन्फॉर्मेशन मैं आपको यहाँ पर भर के भी दिखा सकता हूँ, लेकिन मैं आपको पहले एग्जाम्पल के लिए सारी चीज़ें अच्छे से समझा देता हूँ, ठीक है, ताकि वीडियो बनाने में ज़्यादा टाइम ना लगे। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको डालना है पासपोर्ट नंबर, उसके बाद में यहाँ से आप सेलेक्ट करेंगे अपनी नेशनलिटी। आपको अगर कोई भी कंफ्यूजन है तो यहाँ पर जो एक क्वेश्चन मार्क के निशान आ रहे हैं इन पर क्लिक करके आप देख सकते हैं जहाँ पे आप कंफ्यूज हो, ठीक है। यहाँ से नेशनलिटी सेलेक्ट हो गया, उसके बाद में आप लिखेंगे डेट ऑफ बर्थ। आपके पासपोर्ट में जो भी डेट ऑफ बर्थ होगी वो डाल देंगे, डेट, मंथ और ईयर। यहाँ से सेलेक्ट करेंगे मेल और फीमेल। अगर आप मेल हैं तो मेल कर दें, फीमेल है तो फीमेल कर दें। उसके बाद में सेलेक्ट करेंगे country of birth. Country of birth में आपको जिस कंट्री में आप पैदा हुए हैं उस कंट्री का यहाँ पर नाम सेलेक्ट करना है, यानी कि आपकी nationality. Passport expiry, passport expiry आप यहाँ पर लिखेंगे, जो आपके पासपोर्ट में है पासपोर्ट एक्सपायरी वो आप यहाँ पर लिख देंगे, ठीक है। फैमिली नेम, फैमिली नेम में कई बंदों के दो नाम होते हैं, जैसा मेरा नाम है Sabir tyagi, तो साबिर मेरा जेन्युइन नेम है, त्यागी मेरा फैमिली नेम है, तो मैं यहाँ पर त्यागी डाल दूंगा, ठीक है। जैसे कुछ लोग अंसारी होते हैं, गोयल होते हैं या फिर और अदर कास्ट के खान होते हैं, तो वो यहाँ पर इसी तरीके से अपना फैमिली नेम डाल देंगे, ठीक है। उसके बाद में given name, given name जो आपका असली नाम है वो आप यहाँ पर लिखेंगे। गिवन नेम में आप और नाम अपने साथ में ऐड नहीं करेंगे, अपनी डिग्री, अपने सारी चीजें आप यहाँ पर और कुछ भी ऐड नहीं करेंगे, ठीक है। गिवन नेम में तो आपको यहाँ पर सिर्फ अपना सिंपल नाम डालना है, ओके। और उसके बाद में ऑक्यूपेशन, आप काम क्या करते हैं, जो भी आप काम करते हैं वो यहाँ पर लिखेंगे। Job job title, job title में जो भी आपका होगा वो आप यहाँ पर लिख देंगे कि मैं ये काम करता हूँ। पैलेस ऑफ वर्क, आप किस कंट्री में काम कर रहे हैं या फिर आप कहाँ पे काम कर रहे हैं वो आप यहाँ पर डाल देंगे। ईमेल एड्रेस आप बिल्कुल सही से डालेंगे क्योंकि ईमेल एड्रेस की आपको ज़रूरत पड़ेगी, और ईमेल एड्रेस अगर आपने गलती से भी गलत डाल दिया तो उस पर आपका वीज़ा जो है वो जाएगा और वो गलत हो जाएगा, ठीक है। तो ईमेल बिल्कुल सही डालना। टेलीफोन नंबर ऑफिस वगैरह का किसी का आप दे सकते हैं या फिर आप यहाँ पर मोबाइल नंबर भी डाल सकते हैं, ओके। उसके बाद में फादर फुल नेम, आपके फादर का पूरा नाम क्या है वो आप यहाँ पर लिखेंगे। ये सारी इंफॉर्मेशन अब मैं इस फॉर्म में फिल कर देता हूँ, उसके बाद मैं आपको नेक्स्ट स्टेप पे लेके चलता हूँ। तो चलिए मैं इंफॉर्मेशन डाल देता हूँ, ओके।
ओके, सारी इंफॉर्मेशन मैंने अपनी यहाँ पर डाल दी है। अब मैं करूंगा नेक्स्ट पर क्लिक, और अगर यहाँ पर कुछ भी मिस्टेक होगा तो ये हमको बता देगा कि यहाँ पर आपकी ये मिस्टेक है, लेकिन आप भी एक बार रीचेक कर लें सारी चीज़ें, आपके पास में ऑप्शन आएगा, सब कुछ आप देख लें अपना कि सब कुछ आपने सही से फिल किया है या नहीं। उसके बाद में आप यहाँ पर इसको चेंज करने का भी ऑप्शन मिलेगा, आप इसको चेंज कर सकते हैं और यहाँ से अगर सब कुछ सही है तो नेक्स्ट कर देंगे, ठीक है। तो मैं नेक्स्ट कर देता हूँ। नेक्स्ट करने के बाद में हमारे सामने नया अगला इंटरफेस ओपन हो जाएगा और वो थोड़ा सा हो सकता है कि आपके साथ में टाइम ले, और नेक्स्ट पेज पर हम अपने आ चुके हैं। उसके बाद में नेक्स्ट पेज पर जब आ जाएंगे तो इस तरीके का हमें यहाँ पर इंटरफेस दिखाई देगा और यहाँ पर अब कुछ नई चीजें इन्होंने ऐड कर दी हैं। जब पहले वीजा अप्लाई करते थे तो तब ये सारी चीजें नहीं थी, लेकिन अभी यहाँ पर आपको ये सारी चीजें देनी पड़ेगी अगर आप वीजा निकालना चाहते हैं, ठीक है। तो कौन कौन सी चीजें यहाँ पर आपको देनी पड़ेगी, ये देखिए यहाँ पर रिटर्न टिकट, रिटर्न टिकट आपको देना पड़ेगा। रिटर्न टिकट यहाँ पर पीडीएफ फाइल बना के आप यहाँ पर उसको डाल सकते हैं, ठीक है। पीडीएफ फाइल आप अपने फोन में पहले उसको रेडी कर लें, उसके बाद में आप अपने कंप्यूटर में उसको रख सकते हैं। और पीडीएफ फाइल आप यहाँ जैसे ब्राउजर में जाएंगे तो आपको पीडीएफ फाइल का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आप उसको यहाँ से सेलेक्ट करेंगे और ओपन कर देंगे, ठीक है। तो ये पीडीएफ फाइल आपकी यहाँ पर ले लेगा, ओके। जैसे अभी इसने मेरी ये वाली पीडीएफ फाइल उठा ली है। अब यहाँ पर आपको देना है पासपोर्ट, पासपोर्ट के लिए भी आप इसी तरीके से करेंगे और यहाँ पर आप उसको अपलोड कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ से होटल बुकिंग, पासपोर्ट देने के बाद में होटल बुकिंग चाहिए। बिल्कुल इसी तरीके से आप जब बहरीन का एतराज फॉर्म फिल करते हैं तो वहां पर भी आपको इसी तरीके से ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। उसी तरीके से बिल्कुल आप बहरीन का e-visa अप्लाई करते हैं, ठीक है। तो यहाँ से होटल बुकिंग भी मैं डाल देता हूँ। होटल बुकिंग डालने के बाद में बैंक स्टेटमेंट, आपसे यहाँ से बैंक स्टेटमेंट भी पूछ रहा है और यहाँ पर बैंक स्टेटमेंट आप अपनी पहले ही बैंक से पीडीएफ फाइल निकाल के उसको भी अपने कंप्यूटर में रख लें और आप यहाँ से उसका आसानी से दे सकते हैं, ठीक है। क्योंकि जब आप कतर के लिए वीज़ा अप्लाई करते हैं तो कतर में एयरपोर्ट पे कभी-कभी आपसे पूछ लेता है कि आपकी जो बैंक स्टेटमेंट है वो दिखाइए, तो यहाँ पर पहले ही पूछ रहा है ताकि आपका एयरपोर्ट पे कोई भी आ, किसी भी तरीके की परेशानी ना हो, ठीक है। आ, तो यहाँ पे डॉक्यूमेंट, डेस्टिनेशन, नेम, अटैचमेंट सब कुछ हो गया हमारा क्लियर। और यहाँ से आप इसको लिख सकते हैं, अगर कुछ लिखना चाहें, छोड़ना चाहें तो छोड़ सकते हैं। ब्राउजर में आपको एक कोई भी डॉक्यूमेंट्स आप दे सकते हैं अपना, जैसे आप अपने अकामा दे सकते हैं, पासपोर्ट की कॉपी, आधार कार्ड या कुछ भी एक अदर डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर दे सकते हैं। नाम उसमें अटैचमेंट आपका होना चाहिए, तो एक डॉक्यूमेंट्स यहाँ से डाल के आप इसको नेक्स्ट करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट करने के बाद में नई विंडो आपके सामने ओपन हो जाएगी और कुछ इस तरीके से आपके सामने जो नया इंटरफेस है वो ओपन हो जाएगा। यहाँ पर रेफरेंस नंबर दिखाएगा, यहाँ पर nationality, passport number, family name और गिवन नेम, आपने कौन सा नाम दिया है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर दिखा रहा है फीस, वीजे की फीस है चार बहरीन दिरहाम। इसके बाद में इसमें पांच और ऐड किए जाएंगे और यहाँ से आपको टोटल पेमेंट करना है। यहाँ पर कुछ नीचे वार्निंग भी लिखी हुई है, you should not complete your application now if. हमने यहाँ पर अपनी एप्लीकेशन में देखिए यहाँ पे जो जो चीज़ें डाली है वो सब कुछ हमें यहाँ पर बता रहा है और हमने आ, इसमें जो भी इंफॉर्मेशन डालनी है वो बिल्कुल सही डालनी है, ठीक है। तो हम अपने वीजे के फाइनल पेज पर आ चुके हैं और यहाँ से हमें अब पेमेंट पे करना है। जो हमने अपना वीजे के लिए पेमेंट देना होता है वो पे करना है। इसकी जो फीस थी, पहले इस वीजे की फीस थी नौ बहरीन दिनार, लेकिन अभी इसकी फीस कर दी इन्होंने चार बहरीन दिनार। एक दिनार तकरीबन बारह तेरह रियाल का होता है, तो उसी हिसाब से आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं कि ये तकरीबन कितना बनेगा, चालीस पचास डॉलर, चालीस पचास रियाल के आसपास बनेगा। तो आप इसको पे करेंगे। पे करने का आपके पास में यहाँ पर देखिए क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन है, पे बाय क्रेडिट कार्ड। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि पासपोर्ट और क्रेडिट कार्ड या फिर डेबिट कार्ड साथ में लेके बैठना, ठीक है। अगर आप दूसरी एप्लीकेशन फिल करना चाहते हैं तो उसका ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल जाता है। हमारा रेफरेंस नंबर हमें मिल चुका है, यहाँ पर देखिए ये हमारा रेफरेंस नंबर है, nationality India, passport number, family name और मेरा यहाँ पर गिवन नेम, सब कुछ यहाँ पर आ चुका है। चार दिनार जब हम यहाँ पर फीस पे करेंगे तो उसके बाद में हमारा वीजा अप्लाई हो जाएगा। तो फीस किस तरीके से पे करनी है उसका भी पूरा जो तरीका है वो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। फीस पे करने के लिए हमारे पास में ऑप्शन आ जाता है कि कौन से कार्ड से हम फीस पे करना चाहते हैं। तो यहाँ पर अमेरिकन एक्सप्रेस है, मास्टर कार्ड है और वीज़ा कार्ड है। तो हम वीज़ा कार्ड सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। वीज़ा कार्ड हमने सेलेक्ट कर लिया है और यहाँ पर हम वीज़ा कार्ड का अपना नंबर डालेंगे, ठीक है। मेरा नंबर ऑलरेडी गूगल में ऐड है तो मुझे ऐड करने की जरूरत नहीं पड़ती है। तो यहाँ से देखिए वीज़ा कार्ड का हमारा नंबर आ चुका है, एक्सपायरी डेट यहाँ पर डालेंगे और मंथ यहाँ पर लिखेंगे। उसके बाद में सिक्योरिटी कोड जो सीवीवी नंबर होता है एटीएम कार्ड के पीछे वो यहाँ पर डालेंगे और चार बहरीन दिनार हम यहाँ पर पे कर देंगे, ठीक है। यहाँ पर लिखा हुआ है पे। सारी इंफॉर्मेशन डालने के बाद में जैसे यहाँ से मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ, ओके, और यहाँ से मैं अपना सीवीवी लिखूंगा तो आ, मेरी जो इंफॉर्मेशन है यहाँ पर पूरी आ जाएगी और जस्ट आपको बस पे पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप पे पर क्लिक कर देंगे तो आपके सामने एक एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएगा, उसका आप प्रिंट निकाल के रख लेना और जब आपका वीजा अप्रूव हो जाएगा तो आपको ईमेल आ जाएगा कि आपका वीजा अप्रूव हो चुका है, ठीक है।
ईमेल में आपका वीज़ा आएगा और वीज़ा आने में तकरीबन 8 से 10 या फिर 12-15 दिन भी लग सकते हैं। इतना टाइम बिल्कुल आप मान के चलिए। अगर आप बहरीन के थ्रू ट्रैवल करने की ट्राई कर रहे हैं या फिर आप सोच रहे हैं तो वीज़ा आप पहले ही अप्लाई करवा लीजिए। वीज़ा अप्लाई करवाने के लिए आप मुझसे ऑफ कोर्स कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सअप नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेकिन आप मुझे सिर्फ व्हाट्सअप पे ही कॉन्टैक्ट करेंगे, वहीं से मैं आपका सारा काम कर दूंगा। Saudi family visit visa भी निकलवाने के लिए अगर आपको कोई मेरी हेल्प चाहिए, वीज़ा चाहिए बिना कफील कंपनी के, तो उसके लिए भी आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सअप नंबर आपको आल्सो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो बस यही सारी जानकारी थी बहरीन का वीज़ा अप्लाई करने के लिए। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो आप चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ में वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर देना, ताकि और लोगों की भी हेल्प हो सके। मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Take care, bye bye, tata.